बिहार विधानसुभा चुनाफ से पहले बिहार का सियासी पारा चड़ा हुआ है अगला चुनाफ नितीश कुमार की अगुवाई में लड़ा जाएगा या बीजेपी के नित्रतु में जेडियू की रास्ट्रे कारिकार्णी की बैठक बुलाएगे इस बैठक पर सब की लोगसुबा चुनाफ से ठीक पहले नितीश कुमार ने कारेकार्णी बैठक बुलाई थी और बिहार की सरकार बदल गई थी उस बैठक में नितीश कुमार ने महा गचबंदन का साथ छोड़कर एंडिय में वापसी करने का फैसला लिया था बीजेपी के साथ गचबंदन के बाद जेडियू की ये पहली मीटिक है इस बैठक से ठीक पहले बीजेपी के दिगज नेता और पूर केंडरे मंतरी अश्विनी चौबे ने बीजेपी की अगवाई में उतरने की वकालत किया है उन्होंने दावा किया है कि इससे बीजेप पूर्ण बहुमत के साथ सत्ता में आएगी और एंडिय की सरकार बनेगी हाला कि बीजेपी ने 2025 के विधास्वा चुनाव में भी नितीश कुमार के नित्रतु में उतरने का एलान किया है अश्विनी चौबे का बयान जेडियू नेताओं को पसंद नहीं आया पूर्ण बहुमत के साथ भारतिये जन्ता पार्टी अकेले अपने दम पर आये और एंडिये को भी अपना सहोगी दल को भी आगे बढ़ाए ये हमारी मंसा है और उसके लिए हर कार्ज करता को अभी से लग जाना होगा और मैं इस काम को वक्षू भी करूंगा बिना किसी चाहा का और मुझे लगता है कि हम नितीज जी को भी साथ लेके चल रहे थे आज भी चल रहे हैं आगे भी चलेंगे मुख्मंती का चेहरा तो उसमें जब चुना होगा उसके बाद देखा जाएगा अभी वो पार्टी तई करेंगी केंद का नित्त तई करेंगे पहले या बाद में क्या होगा वो केंद नित्त तई करेंगा 24 के बयान के बाद बीजएफी ब्रदेश अद्यक्ष और बिहार के डिप्टी सीयम समराट चौधरी ने मुख्यमंत्री नितीश कुमार के आवास पर जाकर मुलाकात की इस मुलाकात को अश्विनी 24 के बयान से जोड़ कर देखा गया हाला कि नितीश कुमार से मुलाकात के बाद समराच चौधरी ने कहा कि वो हमारे मुख्यमंत्री है हम लोगों के बीच वारता होती रहती है हम उनसे बास करने गए थे उधा जेडियों ने ताउनी भी कारेकार्णी बैचक में कुछ बड़े निर्लन लियर जाने की बात कही